Hey yo boys and girls, welcome to the channel. Guys आज फिर से एक बार हम लोग खेल रहे हैं Pokemon emerald version. और गाइस अगर आपको याद होगा तो पिछले एपिसोड में हम ब्रॉली नाम के बंदे से लड़ने गए थे उसके जिम में, और वो हमें मिल ही गया था, लेकिन वहीं पे एपिसोड ख़त्म हो गया था। तो अब आइए देखते हैं कि आगे क्या हुआ।
ब्रॉली बेटे कैसे हो? I am Brawly. हाँ हाँ ठीक है, पिछली बार मैंने ये सारे डायलॉग सुन रखे थे। ओके, इस बार तो हरा ही दूंगा दोस्त, इस बार मैं काफ़ी ट्रेनिंग करके आया हूँ। Yes yes, let's see what you are made of. अरे बेटा I am made of steel this time. चल जल्दी से दिखाता हूँ तेरे को। All right, leader Brawly would like to battle. Yes, leader Brawly sent out Machop. हाँ भाई माचॉप, मेरे पास भी इस बार काफ़ी तगड़े Pokemon है। इस बार इसको तो मास्टॉम से हरा दूंगा। तो सबसे पहले यूज़ करते हैं हम हमारा वाटर गन, देखते हैं कितना असर करता है। ओके, मैं हमेशा भूल जाता हूँ इसका असर पोकेमॉन्स पे क्या होता है मेरा अटैक्स का, इसलिए बार बार यूज़ करके देखना पड़ता है। और इसने क्या यूज़ किया? सेस्मिक टॉस। ओके, तगड़ा अटैक लगता है, पर ठीक है। मड शॉट, ऑल राइट, और इसका काम अभी तमाम हो जाएगा दोस्तों। ओके, और ये गया, चलो पहला गया। Four Machop fainted. All right, Marshtomp get 301। Okay, अगला Pokemon भेज बेटा जल्दी से। मेडिटाइट, हाँ मेडिटाइट को दिखाता हूँ अभी भाई। नहीं मैं कोई Pokemon चेंज नहीं कर रहा, मेडिटाइट को तो मैं मास्टॉम से हरा दूंगा। Leader Brawly sent out Meditite. Okay okay बेटा मेडिटाइट, अब तुम्हारी बारी है, तुमको मैं मड शॉट दे देता हूँ पहले, बढ़िया सा एक मड शॉट ये ले। ओके, और इसका हेल्थ बहुत बुरी तरह से कम हो गया है और इस, इसका स्पीड भी कम हो गया है, बहुत बढ़िया। वो Meditite use bulk up. Okay, इससे शायद इसका हेल्थ बढ़ता है मेरे ख्याल से। अच्छा नहीं, इसका अटैक बढ़ता है, ठीक है। इसका डिफेंस भी बढ़ गया। ओके, काफ़ी चीज़ें बढ़ गई, पर ठीक है। एक और मड शॉट और इसका काम तमाम। ओ तेरी गाइस, इसने सुपर पोशन, ओ शिट गाइस, ये तो, ये तो मैं भूल ही गया था कि पोशन लाने चाहिए थे यार, गलती हो गई। पर ठीक है दोस्तों, कोई बात नहीं, पूरी कोशिश करेंगे इसको हराने की। ओके, मौका ही नहीं दूंगा बिल्कुल भी। Four Meditite speed fell. Okay, जल्दी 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 मड शॉट एक और दे देता हूँ इसको। फोर मेडिटाइट इज टाइटनिंग. अरे हाँ यार, ये इसका अटैक थोड़ा तगड़ा होता है दोस्तों, पर मेरा मड शॉट से कम नहीं। पर मेरा मड शॉट अटैक मिस हो गया। ओके, कोई बात नहीं। अ, ये पंच मारा इसने और देखते हैं क्या असर होता है। बहुत बुरी तरह से असर हुआ है, Pokemon बदलने का वक्त आ गया है दोस्तों। तो अब जल्दी से देखते हैं अगला Pokemon. तो मेरे पास भाई सेबलाई ही है, जो मुझे लगता है कि इसको हरा पाएगा। तो जल्दी से मैं सेबलाई को निकालता हूँ, क्योंकि वो एक डार्क टाइप Pokemon है, तो मुझे लगता है इस बंदे को वो अच्छी तरह से सबक सिखा सकता है। तो do it Sableye. All right, Four Meditite used focus punch. अरे यार इसके okay it doesn't affect Sableye, बहुत बढ़िया। सेबल आई काफ़ी तगड़ा अपना Pokemon है। ओके स्क्रैच कितना असर करेगा इस पर देखते हैं, काफ़ी कम यूज, अ, असर हुआ है। और ये क्या भाई, ये तो नए नए अटैक यूज़ कर रहा है मुझ पे, और इसने अपना डिफेंस बढ़ा लिया है, पर ठीक है मैं भी इसका डिफेंस कम करना जानता हूँ, लियर इस्तेमाल करता हूँ, इसका डिफेंस कम हो जाएगा। वो Meditite defence fell, all right. हाँ four Meditite used reflect, oh shit ये क्या है भाई, रिफ्लेक्ट रेज डिफेंस, अरे फिर डिफेंस बढ़ा लिया इसने, ठीक है कोई बात नहीं भाई, इसको नाइट शेड दे देते हैं एक, यूज नाइट शेड। ओके इससे तो बेटा तुम्हारा काम तमाम हो ही जाएगा, देखते हैं। ओके ओके ओके, बस इसके पास एक और सुपर पोशन ना हो तो थोड़ा हमको दिक्कत हो जाएगा। Four Meditites attack rose, all right. Four Meditites defence rose, okay भाई ये बल्कअप मुझे भी चाहिए यार, ये काफ़ी बढ़िया अटैक लगता है, पर ठीक है इसने फिर से सुपर पोशन यूज़ किया, ऑल राइट कोई बात नहीं बेटा, तेरे को जितने बार यूज़ करेगा उतने बार हराऊंगा। देखते हैं कितने पोशन है गाइस इसके पास। ओके नाइट शेड यूज़ करते हैं और देखते हैं भाई असर क्या होता है। ओके इतना खास तो कुछ असर नहीं हुआ, पर ठीक है एक और बार इस पर लेयर यूज़ करता हूँ। ऑल राइट, और अब मेडिटाइट का डिफेंस कम हो जाएगा, ठीक है। और मेडिटाइट ने फिर बल्कअप यूज़ किया और ये फिर से बढ़ा लेगी यार, मतलब मैं क्यों करता हूँ ये, फिर अटैक ही क्यों करता हूँ जब इसको बढ़ा लेना है तो। पर ठीक है दोस्तों, हार नहीं माननी चाहिए हमको। और इसका लाइट स्क्रीन, ओके दोस्तों इसका कोई अटैक था जो अब उसका असर ख़त्म हो चुका है, ठीक है। अब मैं अपना नाइट शेड यूज़ कर सकता हूँ काफ़ी तगड़े तरीके से और इसका काम तमाम कर सकता हूँ। ऑल राइट, आधी हेल्थ कम हो चुकी है और इसने फिर ये लाइट स्क्रीन यूज़ कर दी और फिर अपना डिफेंस बढ़ा लिया है। Four reflects wear off, okay, लेकिन पता नहीं इस बार इसका सामने वाले का अटैक सारे फेल ऑफ हो रहे हैं। और ये मेरा नाइट शेड फिर से एक बार, अब, अब तो बेटा गया ये, अब इसके पास क्या बचा है मैं देखना चाहूँगा। Okay Meditites attack rose, okay ठीक है। Four Meditites defence rose, okay ठीक है बेटा। अब ये ले एक और night shade, Sableye use night shade, okay. और ये जाएगा अब काम से दोस्तों, <laughs> मेडिटाइट काम तमाम। All right, four Meditite fainted, okay okay दोस्तों अभी हमारे पास एक आखिरी चांस है। मास्टॉम का लेवल बढ़ चुका है, ओके। सेबलाई को भी काफ़ी सारे पॉइंट्स मिले हैं, ऑल राइट, और सेबलाई का भी लेवल बढ़ चुका है, ओके।
अब देखते हैं भाई ये कौन सा Pokemon भेजेगा। माकुहिता, ऑल राइट, मेरे पास भी इस बार माकुहिता है बेटा, लेकिन मैं पहले Pokemon चेंज नहीं करूंगा दोस्तों। पहले सेबल आई को यूज़ करते हैं, देखते हैं क्या होता है। ऑल राइट, इसका माकुहिता का लेवल क्या है? ओ तेरी भाई 19 लेवल का है ये तो गाइज, थोड़ा सा डर लग रहा है। क्या मुझे मार्श टॉम्प यूज़ करना चाहिए? पता नहीं, पहले मैं यही यूज़ करता हूँ अपना सेबल आई, क्योंकि ये काफ़ी तगड़ा है और इसने अपने से ज़्यादा लेवल वाले Pokemon को हराया है थोड़ी देर पहले, तो इसलिए मैं इस पर भरोसा कर रहा हूँ। ओके, माकुहिता का डिफेंस बढ़ गया, देखते हैं मेरा अटैक काम करता है या नहीं। ओके, नाइट शेड, और इस पे असर कितना होगा? ओके, ठीक ठाक सही असर हुआ है, इतना कुछ ज़्यादा नहीं, पर ठीक है। एक बार लेयर यूज़ करते हैं और इसका डिफेंस कम कर देते हैं। ओके, बल्कअप यूज़ किए ही जा रहा है ये सामने वाला मोटू। ओके, पर ठीक है, कोई बात नहीं, हमको थोड़ा सा सब्र रखना होगा दोस्तों। Sableye use leer, okay, attack सारे इफेक्ट हो रहे हैं उसको, ये काफ़ी अच्छी बात है। Okay, force light screen wore off, okay, इसका वो लाइट स्क्रीन वाला अटैक अभी तक चालू है दोस्तों, ठीक है। स्क्रैच यूज़ करके देखते हैं कितना असर होता है इस पर। ओके, ये बल्कअप के अलावा कुछ और भी करेगा या नहीं आज के दिन दोस्तों, पता नहीं, पर ठीक है, अपने लिए तो फ़ायदेमंद ही है। Okay, Sableye use scratch, alright, scratch, हाँ स्क्रैच तो काफ़ी कमज़ोर अटैक है दोस्तों, पर ठीक है। इसका ये, ये बल्कअप के अलावा आज कुछ नहीं करने वाला दोस्तों, ये तो मुझे पक्का पता है। बस ये, बस यही किए जा रहा है। ऑल राइट, कोई बात नहीं, लेकिन क्या ही है, हमें क्या दिक्कत इससे, बस इसको थोड़ा थोड़ा नाइट शेड मार मार के हरा दूंगा। ऑल राइट, ये गया। ओके, बस इसके पास एक और पोशन ना हो दोस्तों, फिर तो मेरा दिमाग फिर जाएगा और भाई मैं पता नहीं फिर तो मैं क्या करूँगा, पर फिलहाल के लिए थोड़ा सा सब्र रखते हैं। ओके ओके ओके, इसका डिफेंस रोज हो रहा है। Sableye use night shade, all right, night shade का असर हो जाए। और ओके, ये क्रिटिकल लेवल में आ रहा है दोस्तों, शायद ये अब अटैक करेगा। फो माकुहिता साइरस बेरिस रिस्टोर्ड हेल्थ, हाँ पता था ऐसा कुछ ना कुछ तो होने वाला है, लेकिन दोस्तों हमारे पास भी सेबल आए हैं जो इतनी आसानी से हार नहीं मानता। और आप लोग अगर नोटिस करेंगे तो ये सामने वाला माकुहिता हम पे बिल्कुल भी अटैक नहीं कर रहा, पता नहीं क्यों, लेकिन ठीक है, अच्छी बात है। <laughs> पर मुझे पता लगाना पड़ेगा, मैं ज़रूर इसके बारे में पता लगाऊंगा। और अगर आप लोगों को पता है तो प्लीज़ आप कमेंट में बताइए। ओके, एक और स्क्रैच यूज़ करता हूँ, पर इसने आर्म थ्रस्ट यूज़ किया है, लेकिन हम पे कोई असर नहीं हो रहा। ओके कूल भाई, सेबल आई काफ़ी ताकतवर Pokemon है दोस्तों, क्योंकि सामने वाला Pokemon 19 लेवल का है और सेबल आई को उसका अटैक असर नहीं कर रहा, तो काफ़ी बढ़िया बात है ये। और मेरा अटैक जबकि उसको काफ़ी असर कर रहा है, ऐसे तो मैं जीत जाऊंगा। ओके ब्रॉली, शायद तेरा आखिरी समय आ गया है, अब मेरे पास बैच होगा।
ओके जल्दी से इसको हरा देता हूँ मैं पहले। माँ को इतना बेटा तुम्हारा काम हो जाएगा अभी। <laughs> Okay vital throw not affect. आओ हो भाई, ऐसा ताकत, ऐसी ताकत गाइस मेरे को आज से पहले कभी महसूस नहीं हुई। काफ़ी मज़ा आ रहा है। Okay it doesn't affect Sableye. ओहो, कोई भी अटैक सेबलाई पे असर नहीं हो रहा। मतलब फाइटिंग टाइप्स काफ़ी कमज़ोर है डार्क टाइप्स के सामने, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। ओके माकोहिता, ये रहा तुम्हारा आखिरी आर्म थ्रस्ट। मार लो बेटा, मार लो। <laughs> मुझ पे असर नहीं होगा। <laughs> Sableye use night shade. All right, bye bye Makuhita. Okay और गाइज अब हम ये मैच जीत चुके हैं। Okay four Makuhita fainted. Sableye gained 354 experience points. All right, Sableye grew to level 12. Okay, बहुत बढ़िया, मजा आ गया। अब शायद हम जीत चुके हैं बिल्कुल। ओके ब्रॉली बेटे, बहुत तुम बोल रहे थे। You made a much bigger splash than I expected. Yes, boy, you swamped me. Okay, you have got me. Take this gym badge. All right, guys. Ash got 1900 for winning. Okay, और हमें बैज मिल चुका है। देखते हैं कौन सा बैज है भाई ये। ओके, इसे Ash received the knuckle badge from Brawly. Okay, knuckle badge मिल चुका है। अब काफ़ी चीज़ें आसान हो जाएंगी हमारे लिए और हम उस गुफा में जाके लाइटें जला पाएंगे कम से कम। Knuckle badge makes all Pokemon to level 30. Okay, even those you get in trades obey without question. Okay, and you will be able to use the HM move flash outside of battle. All right, if you would like to use this technical machine too. Okay, obtain the TM08. Okay, एक और TM मिल गया हमको। Ash put away the TM08 in the TM and HM pocket. Okay, that TM contains bulk up. Okay, it's a move that raises both attack and defense. All right, ठीक है भैया, बढ़िया, शाबाश, मजा आ गया। Registered gym leader Brawly in the PokéNav. Okay, PokéNav में भी इनको फ्रेंड रिक्वेस्ट मतलब रजिस्टर कर लिया हमने, मेरा कहने का मतलब। ऑल राइट गाइस, काफ़ी मज़ेदार रहा ब्रॉली को हराना। अब जल्दी से उस गुफा में चल के भाई स्टीवन को ढूंढते हैं।